वेल्कम टू में चैनल फ्रेंड्स, आज मैं आपको इस टाइब का स्लिंग बेग बताऊंगी जो सिर्फ वन-पिस फैब्रिक से बन जाता है। इसमें आप हैंडिल के बीना भी उसकर सकते हैं और हैंडिल लगाकर लगार की भी उसकर सकते हैं। और इसमें बहुत सारे pockets है, आप मार्केट से लेने जाएंगे तो इसमें एक याँ दो pocket से लगता है, आप इस तरह से बनाएंगे तो इसमें बहुत सारे pockets हिल जाएंगे, देखिए, और आप अपने हिसाब से sizes इसकी रख सकते हैं, आपकी फून की जितनी चौडाई है उसके इसाफ से आप इसको बना सकते हैं इसके लिए मैंने cotton fabric लिया है इसकी चौडाई रखी है मैंने 26 इंच और इसकी यहां से यहां तक लंबाई है 7 इंच यहां से यहां मैंने 11 इंच दोनों साइट से लिया है और उपर भी 11 इंच लिया है और यहां से यहां पाच इंच लिया है ऐसा दो पिस लिया है एक मैंने canvas अटेच कर दिया आप इसके canvas के भिना भी बना सकते हैं कि के लिए मैंनेुस क्पकर ड़ा गाने कि लिए मैंनेw एक इंच इदर एक इदर दो इन्च देते हुए इस तरह से अपको बना लेना है देखिए फ्र junior श्पर से मैंने 살아फ इंच गुलाय कर दी है दोनोे सब्सक्राइश फैरिक में इसे उल्टा करके सारे साइट से स्टीच करना है एक साइट से खुला चोड़ना है सिधा करने के लिए देखे फ्रंस से मैंने सारे साइट से स्टीच कर देए एक साइट खुला चोड़ा इधर से सिधा करना है देखिए फ्रेंट्स मैंने इसे सिधा करके टॉप स्टीज दे दिया है मैं इसमें वेल्करो लगा रही हूँ अब चाहे तो बटन लगा सकते हैं दो इंच और मैंने वेल्करो यूज किया है एक यहां लगाना है यहां से यहां एक इंच छोड़ते हुए और एक यहां लगाना है फिल्कुल नीचे यहां से यहां एक इंच छोड़ते हुए देखिए फ्रेंट्स मैंने एक साइट वेल्करो लगाया विस से अटैच कैसे करना है वो मैं बताती हूँ पहले इसे इधर कोने में इस तरह पकरते हुए इससे इस तरह फोल्ड करना है उसके बाद इसके उपर इस तरह रखते हुए फोल्ड करना है फिर दूसरे पाट को भी इसी तरह रखते हुए इस तरह fold करना है दोनों साइड से, उसके इसको इस तरह fold करते हुए, पहले इससे attach कर लिया है, देखिए, इसमें कितने सारे pocket होने है, एक, दो, तीन, चार, पांच, अब इसको इस तरह, ऐसे fold करते हुए, आपको, दोनों साइड से, इससे लगाते हुए, स्टीच करना है उसके बाद आपको यहां वेलक्रो को अटेच कर देना है देखे फ्रेंट्स मैं ने इसे सारे साइट से स्टीच कर दिया है इसमें आप हैंडिल के बिना भी यूज़ कर सकते हैं हैंडिल लगा करके भी यूज़ कर सकते हैं इस तरह से आप हैंडिल लगा करके भी यूज़ कर सकते हैं वीडियो अच्छी लगी तो लाइक किजेगा शेयर किजेगा चैनल को सब्सक्राइब किजेगा नेक्स वीडियो में फिर मिलूंगी नए आडिया के साथ तब तक के लिए बाई